फाइनेंस एंड टैक्स की अपडेट छूट ना जाए इसलिए फटाक से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आती रहे।
हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? तो FoSCoS application जो आई है, नई एप्लीकेशन, जैसे आपको पता ही है कि उसके अंदर काफ़ी लोगों को काफ़ी सारे जेनेरिक डाउट्स आ रहे हैं और जो उसके लिए एक गाइडेंस डॉक्यूमेंट जो है वो इशू करा गया है, जिसके अंदर 18 जो क्वेश्चंस हैं उसके बारे में डिस्कस करा गया है। जो फूड लाइसेंस department ने ये गाइडेंस नोट इशू करा है, इसका मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं, आप इसको देख सकते हैं अठारह क्वेश्चन को। तो इसके अंदर काफ़ी सारी और भी चीज़ें डिस्कस करी गई है, किस तरीके का प्रोसेस होना चाहिए और किस तरीके से, मतलब सारी चीज़ें डिस्कस करी गई है इसके बारे, इसके अंदर FoSCoS application के बारे में। लेकिन जो अठारह डाउट्स हैं उनको एक बार हम डिस्कस करते हैं, उसको एक करके एक बार बातें करते हैं उसके बारे के अंदर। तो पहला जो क्वेश्चन है वो ये है, what is the user ID and password for FoSCoS application. जैसे कि आपको पता ही है, जो FoSCoS application जो ट्रांजिट हुई है वो ये FLRS सिस्टम से, तो जो User ID और जो Password है वो सेम रहेगा जो FLRS सिस्टम में था, तो वही रहेगा। login जो credentials थे जो FLRS सिस्टम में थे वही FoSCoS सिस्टम में भी रहेंगे। तो सेकंड क्वेश्चन जो है वो है, what if I am using both the application FLRS and FoSCoS in the transition phase and change the credential in one of the application, would this change be implemented for both application? तो अगर मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि अगर मैंने FLRS सिस्टम में अगर कोई चीज चेंज करी, क्या वो FoSCoS सिस्टम में भी चेंज हो जाएगी ऑटोमेटिकली? यस, तो वो जो कुछ भी अगर मैं FLRS सिस्टम में चेंज करूंगा तो वो अकॉर्डिंगली FoSCoS सिस्टम में भी उसका इंपैक्ट दिखेगा। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, how to submit annual return online on FoSCoS. तो यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन वही आ रहा है कि ऑनलाइन रिटर्न हम जो annual return होती है वो किस तरीके से सबमिट कर सकते हैं। तो एक बार एक काम करते हैं, जो login एक बार login कर लेते हैं एक आईडी को और आपको एक तरीके से समझाते हुए चलते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे जो बात हो रही है वो किस तरीके से हो रही है। तो एक login कर लेते हैं इसके अंदर और कैप्चा कोड डालकर साइन इन कर लेते हैं इसको। तो सबसे पहले तो इसमें जो जो हमारा क्वेश्चन था वो था how to submit annual return online on FoSCoS. तो यहाँ पे अलग से ही ऑप्शन दिया हुआ है, आप देखेंगे annual return का। तो जैसे आप जाएंगे फाइल annual return के अंदर, तो इस तरीके से आप यहाँ पर जाके आप annual return भर सकते हैं। तो यहाँ यही यहाँ पे आंसर में लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, what if FBO does not remember both user ID and password for login, तो उसको क्या करना होगा? तो यहाँ पे बताया हो गया FBO can, FBO is food business operator. तो फूड बिजनेस जो ऑपरेटर है can retrieve user ID and password by submitting following information. तो sign up for a new login and provide the new login, request application complete letter है duly signed by authorized signatory, copy of license registration application, ID proof of authorized signatory, any other document providing ownership of FSSAI license registration. तो all above documents to be submitted electronically via email from authorized email ID to enforcement at enforcement one at the rate fssi dot gov dot in or in physical manner at FSSAI headquarter. If the credentials are verified and request approved, then the food license details will be shifted to the new user login provided. तो अगर मान लीजिए आप पुराने सिस्टम का अगर नए सिस्टम, जैसे पुराने सिस्टम FLR सिस्टम में थे और आप भूल गए हैं उसका User ID and Password, तो आपको FoSCoS के अंदर कैसे प्रोवाइड करा जाएगा? आपको क्या करना पड़ेगा, इस मेल आईडी पर आपको एक मेल करनी होगी जिसके अंदर आपको जो ऊपर वाले जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपको उस पांचों डॉक्यूमेंट जो है वो सबमिट करने होंगे और डॉक्यूमेंट सबमिट करके आप जो है उसका login credentials आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये पूछा जा रहा है KOB क्या होता है? KOB होता है काइंड ऑफ बिजनेस। तो किस किस तरीके के काइंड ऑफ बिजनेस है जो न्यूली ऐड हुए हैं FoSCoS सिस्टम के अंदर? तो यहाँ पे तीन चीजें हैं, head office, nutraceuticals and non specified food. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पहले क्या होता था, हेड ऑफिस के पहले भी था, ऐसा नहीं है FLRS सिस्टम में भी हेड ऑफिस था, लेकिन अगर आपको, अगर आप कंसल्टेंट हैं तो आपने अगर पहले बनाया हो या फिर फूड बिजनेस ऑपरेटर हैं तो अगर आपने पहले बनाया हो तो उसके अंदर आपको पता होगा कि जब वो पूछता था कि अगर आपके, जब आप अप्लाई करते थे तो उसमें पूछता था कि अगर आपके दो बिजनेस हैं, अगर दो स्टेट के अंदर हैं तो आपको एक हेड ऑफिस के लिए एक लाइसेंस अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर वो पूछता नहीं है कि आपको आपके दो बिजनेस हैं तो आपको हेड ऑफिस के लिए अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पे सीधा सीधा ऑप्शन दे देता है। अगर मैं देखूँ, आपको दिखाऊँ तो अप्लाई फॉर न्यू लाइसेंस के अंदर आप यहाँ पे सेलेक्ट करिए, जैसे दिल्ली सेलेक्ट करता हूँ मैं यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे हेड ऑफिस का एक अलग से ही ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आप हेड ऑफिस में जाके अकॉर्डिंगली इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं हेड ऑफिस और रजिस्टर्ड ऑफिस के लिए। और उसका अगर जो आपके पास, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जाएंगे तो आप देखेंगे कि जो नए जो ऑप्शंस हैं, एक तो फूड सप्लीमेंट्स के लिए एंड न्यूट्राटिकल्स के लिए एक ऐड हुआ है, और एक आप देखेंगे नॉन स्पेसिफाइड फूड। तो नॉन स्पेसिफाइड फूड जो कहीं पे भी स्पेसिफाई नहीं है, तो यहाँ पे डेफिनेशन दी गई है, आप इसको देख सकते हैं एक बार। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, can FBO view his inspection history? Yes he can view. अगर मैं अगर देखना चाहता हूँ तो अपनी जो लाइसेंस जो है उसके अंदर जाके मैं देख सकता हूँ। आपको मैं दिखाता हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ जो मैंने सबमिट करी हुई है एप्लीकेशन। तो इसमें अगर आप देखेंगे कि आप अपनी जो इंस्पेक्शन हिस्ट्री है आप यहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो अभी तक कोई रिकॉर्ड फाउंड नहीं हो रखा, तो अभी कोई इंस्पेक्शन नहीं हुआ है। अगर कोई इंस्पेक्शन होता है इन केस अगर नेसेसरी है, ऑफिसर को लगता है कि हाँ आ, इनका इंस्पेक्शन करना जरूरी है, तो वो यहाँ पर डिटेल जो होती है इंस्पेक्शन की अपडेट कर देता है। और सेवन जो क्वेश्चन है वो ये लिखा हुआ है कि how to check your eligibility criteria for your food business. तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मतलब आपको रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना है, स्टेट लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, या फिर सेंट्रल लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, बेसिक लाइसेंस के लिए। तो वो चीज़ें देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वो वो कैसे देख सकते हैं आप? तो यहाँ पे लिखा हुआ है FBO can use search option eligibility of your food business provided on the home page to view details pertaining to KOBs, kind of business criteria, license registration and fee per annum. तो आपको क्या करना पड़ेगा, आप देखेंगे यहाँ पे eligibility of your food business. तो जो भी आप जिस भी बिजनेस के अंदर है आप यहाँ पे सर्च मारिए उसको। जैसे मान लीजिए मैं रेस्टोरेंट सर्च करता हूँ, रेस्टोरेंट सर्च करता हूँ और यहाँ पर देखिए आपका जो जो डिटेल्स हैं, रेस्टोरेंट जो टाइप ऑफ बिजनेस, तो यहाँ पे बता देगा पहले तो रेस्टोरेंट की डेफिनेशन, उसके बाद क्राइटेरिया क्या है, उसके बाद लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन कौन से नीडेड कब कब होंगे और उसकी फ़ीस क्या है। जैसे मान लीजिए अगर सेंट्रल लाइसेंस है तो साढ़े सात हज़ार रुपये फीस है, स्टेट लाइसेंस दो हज़ार रुपये, और रजिस्ट्रेशन अगर बेसिक रजिस्ट्रेशन है तो हंड्रेड रुपीज़ पर एनम। तो ये पर एनम की फ़ीस दी हुई है। इस हिसाब से ढाबा का नीचे लिखा हुआ है कि ढाबा के लिए कैसे हो सकता है और बाकी सारी चीज़ें। अगर आपको कुछ भी आपको सर्च करना है आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं अपना जो अपना जो भी है आप उसके हिसाब से आप देख सकते हैं जो भी आप बिजनेस के अंदर हैं। तो मैन्युफैक्चरर जैसे है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना जो जिस भी हिसाब से आपकी कंडीशन फुलफिल होती है आप उसके हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा फीचर है जो ऐड करा हुआ है। तो मतलब इससे काफ़ी लोगों को दि-, जो दिक्कत आती थी कि उनके बिजनेस के ऊपर कब कौन सा लाइसेंस अप्लाई होगा, तो ये उसके लिए काफ़ी कन्वीनियंट हो गया है। तो आप कोई भी यहाँ पे सर्च कर सकता है और अपनी जो, अ, डिटेल्स है, अपनी जो चीज़ें हैं वो, अ, देख सकता है कि उसको कौन सा लाइसेंस अप्लाई करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो एट क्वेश्चन है वो इसमें लिखा हुआ है कि how to search standardize food products and KoBs. तो आपको अगर अपना जो स्टैंडर्डाइज जो फूड प्रोडक्ट है, मतलब आप किसके अंदर डील कर रहे हैं, किस कौन सा सेलेक्ट करना है आपको जाकर, आपको के, कौन किस किस फूड के अंदर कैटेगरी के अंदर आपको सेलेक्ट करना है। फूड कैटेगरी जब आप लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर आता है कि फूड कैटेगरी कौन कौन सी होनी चाहिए। तो उसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले तो देखना पड़ेगा आपके कौन से फूड प्रोडक्ट के अंदर आपका फॉल करता है, तो एंड काइंड ऑफ बिजनेस किस तरीके का है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जस्ट आपको FoSCoS के अंदर जाना है और यहाँ पर या तो आप क्या कर सकते हैं, व्यू ऑल स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट्स में जा सकते हैं और देख सकते हैं यहाँ पर। जैसे आप मान लीजिए मिल्क, आप मिल्क में काम करते हैं तो यहाँ पे मिल्क का आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट है जो आपकी कैटेगरी जो आपके उसमें अप्लाई करेगा। तो उसमें अकॉर्डिंगली देख के आप उस कैटेगरी के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये काम करेगा। उसके बाद ये दोनों चीज़ क्वेश्चन नंबर सेवन एंड एट के अंदर जो FoSCoS application के अंदर जो आई है काफ़ी बढ़िया चीज़ आई है और काफ़ी कन्वीनियंट रहेगा लोगों को अप्लाई करने के अंदर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है, how many documents required to be uploaded by FBO for issuance of license. तो बेसिकली आपको पता ही है जैसे जो बेसिक लाइसेंस है, स्टेट लाइसेंस, सेंट्रल लाइसेंस, और बेसिक और स्टेट के अंदर तो जो डिफरेंस रहते हैं और डिपेंड करता है कि काइंड ऑफ बिजनेस क्या है, तो उन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है कि किस किस तरीके के डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, only documentation pertaining to the selected FBO for license application is required to be uploaded. However, FoSCoS has provision for additional documents such as NOC from CWGA, NOC from local bodies, water test report, vehicle RC, F, F M, FSMS plan and any other document mandated by state government by way of an official order. तो कोई भी अगर आपको, अगर आपको लगता है कि एडिशनल डॉक्यूमेंट्स अगर जैसे मान लो ऑफिसर ने मांग लिया, या फिर कभी हो सकता है कि कोई आप इस, इस तरीके का काम कर रहे हैं जैसे मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं कोई बड़े से प्लांट के अंदर, तो वहाँ पर एनओसी चाहिए होती है, Uh, मतलब वो सारी चीज़ें हैं। अगर ऑफिसर कोई मांगता है या फिर कहीं स्पेसिफिकली किसी काइंड ऑफ बिजनेस के लिए चाहिए तो वो आपको अकॉर्डिंगली यहाँ पे लगानी पड़ेगी। एफ, एफ जैसे F S M S plan होता है वो आपको लगाना पड़ेगा। तो वो सारी चीज़ें हैं जो आपको जैसे स्टेट लाइसेंस के लिए कंपलसरी है। लेकिन अगर आप बेसिक लाइसेंस की बात करें तो बेसिक लाइसेंस के अंदर ऐसा सच कोई रिक्वायरमेंट होती है, जैसे आपको सिर्फ एक आइडेंटिटी प्रूफ लगाना है और फोटो लगानी है और जो भी एड्रेस है उसका एक एड्रेस प्रूफ लगाना है, दैट्स इट, और आप अप्लाई कर सकते हैं। उसका नेक्स्ट है, are there any agents और consultant authorised by FSSAI to submit application on behalf of FBO. तो वही फूड लाइसेंस जो अथॉरिटी है उसने यहाँ पे क्लियर करा है कि कोई भी कंसल्टेंट हम लोगों ने अपॉइंट नहीं कर रखा, सिर्फ एक फूड सेफ्टी मित्रा बना रखा है। इसके अंदर आप उनसे कंसल्टेंसी ले सकते हैं फूड सेफ्टी मित्रा से। कोई भी जैसे आपका हाइजीन है, जैसे रेस्टोरेंट है आपका कोई भी, तो आप यहाँ पे कंसल्टेंसी ले सकते हैं फूड सेफ्टी मित्रा से। तो आपको मैं इनकी जो वेबसाइट है वो भी दिखा देता हूँ, जो फूड सेफ्टी मित्रा की।
आप यहाँ पे जाके अप्लाई भी कर सकते हैं। फूड सेफ्टी मित्रा अगर आप बनना चाहते हैं तो यहाँ पे अप्लाई नाउ में जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। और यही लिखा हुआ है, FSSAI is creating an ecosystem of food safety mitras who will help FBOs with licensing and registration, training and auditing hygiene at different institutions such as schools, colleges and corporate campuses. तो आप भी चाहे तो यहाँ पर अप्लाई नाउ करके आप अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर आप F S M, F S M बन सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कि फॉर्म सी और नॉन फॉर्म सी मॉडिफिकेशन के अंदर क्या डिफरेंस होता है। तो जब भी आप, अगर आप फॉर्म सी का जो डिफरेंस, जो अगर लाइसेंस के ऊपर जो डिटेल्स होती है उसको अगर आप मॉडिफाई करना चाहते हैं तो फॉर्म सी जाता है। अगर आप अदर देन जो लाइसेंस के ऊपर जो डिटेल्स होती है उसको आप मॉडिफाई करना चाहते हैं तो नॉन फॉर्म सी जाता है, नॉन फॉर्म सी जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 है, does FBO need to resubmit the application fees if the application is rejected by the designated officer? तो yes, obviously he has to submit, resubmit and application fees is required. उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कि how can FBO generate duplicate copy of license. तो अगर आपको लाइसेंस की जो डुप्लीकेट कॉपी चाहिए तो वहाँ पर आप देखेंगे सेंड मेल का ऑप्शन आता है, जहाँ पर भी आपका जो लाइसेंस इशू हुआ होगा डैशबोर्ड पे आप देखेंगे तो वहाँ पे सेंड मेल का ऑप्शन आता है। तो आप सेंड मेल करके आप जो लाइसेंस की कॉपी है अपने मेल पे आप मंगवा सकते हैं। इसका जो फोर्टीन क्वेश्चन है वो है कि does designated officer need to review all information given in the application once the application is sent back to FBO for editing. तो जो FBO को जो एप्लीकेशन जाती है तो उसमें सिर्फ जो सिलेक्टेड डिटेल्स होती है, जो सिलेक्टेड उसको लगता है, जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर को जो उसको एडिट करवानी है, वही वो एडिटिंग का ऑप्शन होता है उसके बाद, अदरवाइज वो और चीज़ एडिट नहीं कर सकता। तो जब भी वो एडिट करके भेजता है तो सिर्फ जो ऑफिसर है वो सिर्फ वही चीज़ एडिट, वही चीज़ देखेगा जो उसके पास एडिटिंग होकर आई होगी। अदर देन that वो ऑलरेडी जो रिव्यू कर चुका है उसको वो दोबारा देखने की जरूरत नहीं है। तो जो क्वेश्चन नंबर 15 है वो ये है कि can the designated officer reassign the application to FSO food safety officer once already assign to FSO। तो बेसिकली कई लोगों के बीच में जो डाउट होता है वो ये भी होता है कि जो डीओ है, डेजिग्नेटेड ऑफिसर है और जो फूड सेफ्टी ऑफिसर है, दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। तो बेसिकली जो डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है वो एक कमिश्नर लेवल का बंदा होता है जो कि आपका जो लाइसेंस है वो इशू करता है, जो रिकॉर्ड्स है वो मेंटेन करता है, मतलब आप ये कहो ऑफिशियल काम जो करता है वो डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है। लेकिन जो फील्ड पे काम करता है, मतलब उसके नीचे होता है फूड सेफ्टी ऑफिसर। तो जो फील्ड पे काम करता है, जिसको इंस्पेक्शन करना होता है, जिसको जो हजार्डस जो फूड्स होते हैं उसको इंस्पेक्शन, उसको सैंपल लेना होता है, तो जो मैं मैं कहूँगा जो फील्ड पे काम करता है वो फूड सेफ्टी ऑफिसर होता है, जो ऑफिस में बैठ के काम करता है वो डेजिग्नेटेड ऑफिसर होता है। तो वो कमिश्नर लेवल का एक पर्सन होता है और वो आ, पूरे एक डिस्ट्रिक्ट को संभालता है डेजिग्नेटेड ऑफिसर। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, yes DO can reassign the application to FSO for inspection और even after inspection for any further processing. तो एफएसओ जो डीओ जो है वो डेजिग्नेटेड ऑफिसर है जो एफएसओ को इंस्पेक्शन के लिए अपॉइंट कर सकता है और आफ्टर इंस्पेक्शन भी किसी फर्दर प्रोसेसिंग के लिए चाहे तो वो अपॉइंट कर सकता है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है वो ये है कि some states are asking for additional document which are not listed in online licensing portal, where to upload these document. जैसे मान लो आपने अपलोड करा, आपने कुछ डाला और जैसे मान लो उनके पास से कुछ रिवर्ट आया कि बेसिक रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं। बेसिक रजिस्ट्रेशन के लिए आपने अप्लाई करा और उन्होंने बोला कि आपको जो रेंट एग्रीमेंट है वो भी अपलोड करना है, तो लेकिन रेंट एग्रीमेंट का कोई अलग से ऑप्शन नहीं होता, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको वहाँ पे अदर डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन आता है, तो आप अदर डॉक्यूमेंट्स में जाके अपलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है वो है कि where can I upload NOC from CWGA, NOC from state pollution control board, BIS certificate etcetera. तो वही है अदर डॉक्यूमेंट्स में आप जाके इसको अपलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, is it mandatory to upload details of training under FoSTaC, food safety Mitra etcetera? It is presently not mandatory, however we encourage applicants to declare details. तो अभी के लिए कंपलसरी नहीं है, अगर जो भी आपकी जो ट्रेनिंग्स की जो डिटेल्स है इन सब की मतलब जो डिटेल्स है वो अभी कंपलसरी नहीं है, लेकिन इंकरेज कर रहे हैं एप्लीकेंट्स को वो डिटेल्स डिक्लेयर करें, but it is not compulsory as of now. I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी, और कोई भी आपका डाउट हो किसी भी क्वेश्चन के अंदर, कोई भी FoSCoS application से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आपको, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.